नमस्कार आप सभी दर्शकों को। swad kadai ka में आपका स्वागत है और आज हम बना रहे हैं मूंग की बहुत ही हेल्दी दाल, जिसको खाने से शरीर में कोई भी कमजोरी होगी वो कवर हो जाएगी। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पर तो उस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये देखिए, हमने एक कटोरी मूंग की दाल दो घंटे के लिए भिगो दी थी और अब भिगो कर हमने उसको डाल दिया है कुकर में और साथ ही हमने डाले हैं चार टमाटर। तो चार टमाटर ये है कि आप जितनी भी दाल बना रहे हैं उससे आधी वज़न में टमाटर डाल दीजिएगा उसके अंदर। और साथ में इसमें लेंगे हमने ये आठ दस लहसुन की कलियाँ ली हैं और लहसुन की कलियों को हमने कूट लिया है, काटा नहीं है, सिर्फ हमने ऐसे बेलन से या किसी चीज़ से तोड़ दिया है। तीन हरी मिर्च ली है, बीच में चीरा लगा दिया है। और ये देखिए मसाले में एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक और एक चम्मच धनिया। साथ में हम लेंगे गरम मसाला। तो गरम मसाले से बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। आधा चम्मच हमने इसमें गरम मसाला ऐड कर दिया है। अब ये सारे मसाले ऐड करने के बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो जो कटोरी हमने दाल ली है वही कटोरी हम दो इसमें पानी ऐड करेंगे। दो कटोरी से ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। अगर आपको लगे कि दाल पतली करनी है तो बाद में ऐड कर लीजिएगा, लेकिन जो प्रॉपर क्वांटिटी है वो दो कटोरी से ही बैठेगी। और अब हमने इसमें तीन सीटी लगा ली हैं। तीन सीटी लगाने के बाद इसको गैस निकलने का वेट किया है। और ये देखिए कितना सुंदर कलर और टेक्सचर आया है इसका। अब इसको क्या करेंगे हम कि किसी चमचे के सहारे से इसको मैश करेंगे। उससे पहले हमने वन फोर्थ इसमें मक्खन ऐड कर दिया है। तो दाल गरम है और गरम होने के साथ साथ मक्खन भी इसमें मेल्ट हो जाएगा। और ये देखिए टमाटर एकदम मैश हो जाएंगे। हरी मिर्च भी गल चुकी है, टमाटर भी गल चुके हैं और ये एकदम मैश हो गए हैं। अब हम इसमें लगा रहे हैं तड़का। तड़के के लिए हमने दो बड़े चम्मच देसी घी लिया है। देसी घी में तड़का लगाने से इस दाल का फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है और ये हेल्दी भी हो जाती है। तो एक चम्मच हमने इसमें सरसों दाना लिया है और उसके बाद हमने इसमें ऐड किया है आधा चम्मच चने की दाल, आधा चम्मच उड़द की दाल। अब इन तीनों चीज़ों को हम थोड़ा सा भून लेंगे। जब ये थोड़ा सा हमें भुना हुआ नज़र आएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। अब जीरे को भी हल्का सा हिला लेंगे और गैस इस टाइम आपने बिल्कुल मंदी रखनी है, गैस तेज़ नहीं करनी है। साथ में डाल दी है इसमें लाल मिर्च, तीन लाल मिर्च डाली है मैंने और थोड़े से कड़ी पत्ते, दस बारह हमने कड़ी पत्ते लिए हैं, या जो कहिए एक डंडी होती है कड़ी पत्ते की, हमने वो पूरी डंडी के पत्ते निकाल कर इसमें ऐड कर दिए हैं। गैस बंद कर दिया और गैस बंद करने के बाद हमने मिलाया है इसमें थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च और हींग। अब इन दोनों चीज़ों को मिलाने के बाद हम इसको चला लेंगे। तो गैस जलाकर हम ये तड़का नहीं कर सकते हैं, लाल मिर्च जो है वो जल जाती है। अब हमने इसको ऐड कर दिया है दाल के अंदर और ये देखिए कितना बढ़िया कलर वगैरह आया है। और अब आप इसको चाहे रूखा खाएँ या खाएँ रोटी के साथ, ये बहुत, अगर कोई बीमार है तो उसको ज़रूर दें। तो ये कवर हो जाती है। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।